हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Mayur Mogre यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम दीक्षा नेगी है। मैं ऑनलाइन एजुकेटर, यूट्यूबर और कंटेंट राइटर हूँ। मैंने बीए इकोनॉमिक्स ऑनर्स और मास्टर्स इन पॉलिटिकल साइंस किया है। मैंने उत्तराखंड पीसीएस का मेंस भी लिखा हुआ है। <clears throat> वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपको MM Academy App के बारे में बताना चाहती हूँ। इस ऐप में आपको UPSC and other competitive exam से रिलेटेड सारे ही कोर्सेज देखने को मिलेंगे। Modern history, geography, ancient history, Indian polity का कोर्स, अभी रिसेंटली हमारा एथिक्स का कोर्स भी, ये सारे कोर्सेज कंप्लीट हो चुके हैं। इन नियर फ्यूचर आपको नए कोर्सेज देखने को मिलेंगे related to current affairs, environment and so on. सबसे खास बात जो इस अकेडमी ऐप की है वो ये है कि इसमें वीडियो लेक्चर के साथ साथ आपको ऑप्शन मिलेगा कि आप उस मटेरियल के पीडीएफ फाइल को फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें जो कंटेंट होगा, जो भी मटेरियल होगा, वो हमारी गारंटी है कि वो हाईएस्ट क्वालिटी का कंटेंट होगा। आप इस ऐप को आज ही डाउनलोड करिए। अगर आपका एक्सपीरियंस अच्छा रहता है तो आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करिए और आगे भी स्टूडेंट्स को फॉरवर्ड करिए। Chapter 3 पढ़ेंगे आज हम क्लास टेंथ की एनसीईआरटी है Democracy and Diversity. हम यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट सोशल डाइवर्सिटी के बारे में डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि कैसे जो Democracy है वो उस डाइवर्सिटी को अकोमोडेट करता है और उसको हेल्प करता है सस्टेन करने में। देखिए, हर एक सोसाइटी में डिफरेंसेस भी होते हैं, डिविजन्स भी होती हैं, सिमिलैरिटीज़ भी होती हैं। जो सोस-, लेकिन सोशल डाइवर्सिटी जो होती हैं हर एक सोसाइटी में अलग-अलग फॉर्म में देखने को मिलती हैं, अलग-अलग कंट्री में अलग-अलग टाइप की डाइवर्सिटीज़ होती हैं। अगर हम बात करें तो देखिए सोशल डिफरेंसेस जो होते हैं इनके ओरिजिन कहाँ से होता है, यानी कि जो डिफरेंसेस हैं ये कहाँ से ओरिजिन होते हैं, कहाँ से इनका बेस होता है। तो अगर हम बात करें तो देखिए मोस्टली, और सारे नहीं नहीं बट मोस्टली जो सोशल डिफरेंसेस होते हैं उनका जो रीज़न होता है वो एक्सीडेंट ऑफ बर्थ होता है। बिकॉज़ हम एक पर्टिकुलर कम्युनिटी में पैदा हुए हैं, इस वजह से हम उस कम्युनिटी से जुड़ने लग जाते हैं और उस कम्युनिटी की जो भी डिमांड्स है, जो भी उनकी एक्सपेक्टेशंस होती हैं, हम उससे अपने आप को रिलेट करने लगते हैं और इस तरह से हमारा एक सोशल डिफरेंस सोसाइटी में इंक्रीज़ हो जाता है। तो पहला तो ये है, बट सारे ही social differences by the accident of birth नहीं होते हैं। कुछ ऐसे सोशल डिफरेंसेस होते हैं जो हमारी चॉइसेस की वजह से होते हैं। ठीक है, कुछ चॉइसेस फॉर एग्जांपल आप हिंदू हैं लेकिन आप उस धर्म को नहीं फॉलो करते हैं, ये आपका पर्सनल चॉइस है। आप भगवान में बिलीव नहीं करते, आप एथिस्ट है, वो आपका पर्सनल चॉइस है। इसकी वजह से आप जो है, जो लोग ज़्यादा भगवान को मानते हैं या ज़्यादा इन चीज़ रिचुअल्स को फॉलो करते हैं, आप उनसे थोड़ा सा अलग फील करेंगे। तो यहाँ से एक और सोशल डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा। तो इस तरह से हर एक सोसाइटी में अलग-अलग टाइप के सोशल डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं। बट बात यह है कि लोग कैसे उन सोशल डिफरेंसेस को अकोमोडेट करते हैं, कैसे उनको ओवरकम करके साथ में यूनिटी से रहते हैं।
तो ऐसे अगर हम देखें तो देखिए दो टाइप के डिफरेंसेस होते हैं, एक तो ओवरलैपिंग डिफरेंस होता है, दूसरे क्रॉस कटिंग डिफरेंसेस होते हैं। इनके बीच का हम डिफरेंस पढ़ेंगे। तो देखिए आपने जैसे एग्जाम्पल हम बात करें यूएसए की, तो यूएसए में दो आपको कैटेगरीज देखने को मिलेंगी, ब्लैक्स एंड वाइट्स। तो बेसिकली अमेरिका में ब्लैक्स जो हैं, just because they are blacks, इसीलिए वो लोग ज़्यादा पुअर हैं, बिकॉज़ उनको आज तक उनके अगेंस्ट इतने ज़्यादा अत्याचार हुए तो उनको इतनी ज़्यादा अपलिफ्टमेंट नहीं मिल पाई, उनको इतनी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल पाई, इतनी कैपेबिलिटीज़ वो अपनी इंक्रीज़ नहीं कर पाए, उनके अगेंस्ट हमेशा डिस्क्रिमिनेशन हुआ। इसीलिए अगर आप ब्लैक और वाइट को कंपेयर करेंगे तो blacks mostly just because of their discrimination that they have felt all over the years, वो ज़्यादा पुअर हैं। जस्ट एग्जाम्पल हमारी कंट्री में दलित, जस्ट बिकॉज वो दलित हैं, वो एक पर्टिकुलर कम्युनिटी में पैदा हुए हैं, पर्टिकुलर कास्ट में पैदा हुए हैं, इस वजह से वो मोस्टली सोसाइटी से सेग्रीगेटेड रहे हैं, सोसाइटी ने उनको आगे नहीं बढ़ने दिया। इंडिया में आपको दलित देखने को मिलेंगे और दलित में अगर आप देखेंगे तो दलित ज़्यादा पुअर एंड ज़्यादा लैंडलेस हैं। तो ये क्या है, इसकी वजह से उनको ज़्यादा इनजस्टिस और डिफरेंसेस, डिस्क्रिमिनेशन सफ़र करने को मिलता है। इनकी वजह से क्या होता है, हमारी सोसाइटी में सोशल डिविजन्स क्रिएट हो जाती हैं। अब ये जो डिविजन्स होती हैं ये ओवरलैपिंग होती हैं। रीज़न बीइंग आप दलित हैं इस वजह से आप पुअर हैं, आप पुअर इस वजह से आप ये नहीं है कि दलित है, अगर आप दूसरी कास्ट के हैं, अगर आप अपर कास्ट के हैं तो नॉट नेसेसरीली आप क्या बोलते हैं पुअर हैं, क्योंकि आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ हैं, आप अपलिफ्ट कर सकते हैं। तो वैसे ही अगर आप देखेंगे हमारी कंट्री में जैसे दलित हैं उनके अगेंस्ट इतना इनजस्टिस डिस्क्रिमिनेशन हुआ, उनको आगे नहीं बढ़ने दिया, तो वो पुअर रह गए। तो क्या हुआ, एक रीज़न की वजह से दूसरी रीज़न बन गया, तो ये ओवरलैपिंग हो गया। वहीं अगर हम बात करें तो अगर हम बात करेंगे क्रॉस कटिंग की, तो नीदरलैंड की बात करेंगे तो देखिए नीदरलैंड में क्या है, नदर नदर आयरलैंड एंड नीदरलैंड की बात करेंगे तो आप जब नदर आयरलैंड में जाते हैं तो नदर आयरलैंड में आपको दो रिलीजन के बेसिस में आपको डिवीजन मिलेगा। एक आपको वहाँ पे क्रिश्चियन मिलेंगे जो कैथोलिक्स हैं और दूसरे क्रिश्चियंस मिलेंगे जो है प्रोटेस्टेंट्स हैं। तो नदर आयरलैंड में क्लास और रिलीजन दोनों ओवरलैप करता है, यानी कि अगर आप कैथोलिक हैं तो आप ज़्यादा पुअर होंगे एंड आपके अगेंस्ट ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन रहा होगा। वहीं अगर हम नीदरलैंड में चले जाएंगे, नीदरलैंड में आपको कैथोलिक एंड प्रोटेस्टेंट्स देखने को मिलेंगे, बट ऐसा नहीं है कि एक ज़्यादा रिच है, एक ज़्यादा पुअर है, एक के अगेंस्ट ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन हुआ है, नहीं, दोनों ही वहाँ आपको देखने को मिलेगा कि कुछ रिच हैं कुछ पुअर हैं, उनके अगेंस्ट कोई डिस्क्रिमिनेशन दोनों के अगेंस्ट नहीं है, इक्वालिटी दोनों की रहेगी वहाँ पे। तो ये क्या आ गया, क्रॉस कटिंग हो गया। तो बेसिकली जो ओवरलैपिंग सोशल डिफरेंसेस होते हैं उनकी पॉसिबिलिटी क्या होती है कि ऐसे ऐसे जो सोशल डिविजन्स, ऐसे जो सोशल डिफरेंसेस होते हैं, जो ओवरलैपिंग होते हैं, उनकी वजह से हमारी सोसाइटी में ज़्यादा डीप सोशल डिविजन्स हो जाते हैं। फॉर एग्जांपल इंडिया में कास्ट सिस्टम, कास्ट सिस्टम में तो ज़्यादा उनके बीच में पॉवर्टी रहेगी, तो ये क्या हो गया, एक रीज़न की वजह से दूसरा रीज़न इंक्रीज़ हो गया, तो हमारे क्या होते हैं, सोशल डिवीजन ज़्यादा बढ़ जाते हैं। दूसरे टाइप के क्रॉस कटिंग होते हैं। क्रॉस कटिंग सोशल डिफरेंसेस ये होते हैं कि जैसे आप पुअर हो, ठीक है, आप पुअर हो लेकिन कोई इनजस्टिस नहीं है, तो जो क्रॉस कटिंग सोशल डिफरेंसेस होते हैं वो क्रॉस कट हो जाते हैं। इस वजह से ऐसे डिफरेंसेस जो होते हैं सोसाइटी में वो ईजिली एकोमोडेट हो पाते हैं, उनके ईजी सोल्यूशंस हमारे पास होते हैं। और क्रॉस कटिंग सोशल डिफरेंसेस की वजह से हमारी सोसाइटी में एज सच ज़्यादा कोई डिविजन्स क्रिएट नहीं होती हैं। अगर हम बात करें क्या सोशल डिविजन्स हमें पॉलिटिक्स में देखने को मिलता है, डेफिनेटली देखने को मिलता है। हमने जब पॉलिटिक्स का चैप्टर पढ़ा था क्लास नाइन्थ की एनसीईआरटी थी, तो उसमें हमने देखा था कि किस तरह से हर एक लीडर को क्या चाहिए, अपनी पार्टी चाहिए, अपना पावर चाहिए, अपनी गद्दी चाहिए, अपनी कुर्सी चाहिए, जिसको देख जिसको लेने के लिए हर एक पॉलिटिकल पार्टी में हर एक लीडर के बीच में क्या रहता है, काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन रहता है। तो उस कंपटीशन को पार करने के लिए, अपने को पावर देने के लिए हर एक पॉलिटिकल पार्टी क्या करती है, अलग-अलग बेस बनाती है वोट्स लेने का। तो वैसे ही हमारे इंडिया में जैसे एग्जांपल बात करें, सबसे ज़्यादा कॉमन बेस जो है वो है वोट, सॉरी वो है कास्ट बेस्ड पॉलिटिक्स। कास्ट के बेसिस में जो हमारे पॉलिटिकल लीडर्स हैं वो लोगों से क्या लेते हैं, वोट्स लेते हैं। तो ये जो हर एक पार्टीज़ है, जिन हर एक लीडर्स को जो अंदर से चाह होती है, जो एक विल है उनकी पावर की, तो उस पावर की वजह से हमारी सोसाइटी में क्या होता है, डिविजन्स क्रिएट हो जाते हैं। एक पर्टिकुलर कास्ट, एक पर्टिकुलर रिलीजन के लोग एक पर्टिकुलर पार्टी को सपोर्ट करते हैं, वहीं दूसरे रिलीजन या दूसरे कास्ट के लोग दूसरी पार्टी को सपोर्ट करते हैं। इस वजह से हमारे पॉलिटिक्स की वजह से, पॉलिटिकल कंपटीशन की वजह से भी हमारे सोशल डिफरेंसेस या सोशल डिवीजन सोसाइटी में क्या होते हैं, क्रिएट हो जाते हैं। और दिन ब दिन वो क्या होते हैं, कभी-कभी इतना ज़्यादा इंक्रीज हो जाते हैं कि हमें कहीं कहीं पे वायलेंस और कॉन्फ्लिक्ट भी देखने को मिलता है। अब अगर हम बात करें तो there are three factors that are crucial in deciding the outcomes of political social divisions, politics of social divisions. अब देखिए हम तीन यहाँ पे चीज़ों की बात करेंगे। तीन हमारे क्रूशियल डिसीजंस होते हैं जिसकी वजह से वो तीन क्रूशियल डिसीजंस है जो हमारे सोशल डिविजन्स में क्या पॉलिटिक्स का रोल है वो डिसाइड करेंगे। अब देखिए अगर हम अगर हम जो पॉलिटिक्स है उसको सही तरह से इस्तेमाल करेंगे तो हम अपने सोशल डिविजन्स को कम कर सकते हैं, लोगों को क्या, लोगों के बीच में यूनिटी क्रिएट कर सकते हैं। वहीं अगर हम चाहें तो पॉलिटिकल कंपटीशन को इतना ज़्यादा लेवल में इंक्रीज़ करके गलत वे में यूज़ करके सोसाइटी में सोशल डिफरेंसेस ज़्यादा क्रिएट कर सकते हैं। तो वो तीन क्रूशियल डिसीजंस क्या हैं? सबसे पहला ये है कि So first of all the outcome depends on how people perceive their identities. तो अगर हम सोशल डिवीजन और पॉलिटिक्स का आउटकम देखें, यानी कि जब आप सोशल डिवीजन से पॉलिटिक्स को इन्वॉल्व कर देते हैं तो सबसे पहला आउटकम क्या होता है? सबसे पहला आउटकम ये है कि लोग अपनी आइडेंटिटी को परसीव कैसे करते हैं। अगर देखिए पॉलिटिकल, पॉलिटिकल लीडर्स अगर लोगों को इस चीज़ के बारे में अवेयर करें कि एज अ होल हम इंडियंस पहले हैं, हम कास्ट, रिलीजन, एथनिसिटी के बेसिस में वोट्स नहीं मांगेंगे और ना वोट करेंगे, तो लोगों को इस चीज़ की इंपॉर्टेंस हमेशा फील होगी कि हम एक सिंगल कंट्री का पार्ट है, हमारी जो आइडेंटिटी है वो एक सिंगल आइडेंटिटी है। तो जब हम ऐसा परसीव करेंगे तो क्या होगा, हम इजीली अकोमोडेट कर पाएंगे दूसरे लोगों के साथ। तो ये सबसे पहला हमारा पॉलिटिकल आउटकम होता है। सबसे पहला आउटकम होता है पॉलिटिकल इन सोशल डिविजन्स, वो यही होता है कि how we are going to perceive our identities. अगर लोग अपनी सिंगुलर आइडेंटिटीज़ लेते हैं, अगर ये सोचते हैं, हम सभी सोचें कि वी आर इंडियंस, तो हमारे बीच में कभी भी कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा। हम सब लोग अपनी नेशनल आइडेंटिटी को रिस्पेक्ट करेंगे और हमेशा हम लोग साथ में रहने की कोशिश करेंगे। क्या करेंगे, हमारी यूनिटी इंक्रीज़ होगी, हमारी इंटेग्रिटी हमारी कंट्री की इंक्रीज़ होगी। सेकंड क्या होता है, सेकंड करता है it depends on how political leaders raise the demands of any community. हर एक पॉलिटिकल लीडर कम्युनिटी की किस तरह से डिमांड को रेज करता है, इस पे भी काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है कि हमारे सोशल डिविजन्स किस तरह से निकल के आएंगे बिकॉज ऑफ पॉलिटिक्स। अब देखिए, अगर कोई लीडर है, अगर कोई लीडर इजीली अदर हर एक कैटेगरी के, हर एक कास्ट के, हर एक कम्युनिटी के डिमांड्स को अकोमोडेट करता है, उनको सुनता है, उनको एग्जीक्यूट करता है, हर एक कम्युनिटी के अपलिफ्टमेंट के लिए काम करता है, तो क्या होगा, बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा लोगों को आपस में अकोमोडेट करना, लोगों के बीच में वायलेंस कम होगा, लोग इंटीग्रेट, इंटीग्रेशन वे में काम करेंगे एक दूसरे के साथ। क्या करेंगे, ब्रदरहुड वाली फीलिंग, हमारी फ्रेटर्निटी जो हमारा एक प्रिंसिपल है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, वो क्या होगा, इंक्रीज होगा। थर्ड अगर हम बात करें तो थर्ड है it depends on how the government reacts to demands of different group. Third है कि गवर्नमेंट जो हमारी है वो किस तरह से डिफरेंट ग्रुप्स के लोगों की जो डिमांड है उसको क्या करती है, एक्सेप्ट करती है, उसको क्या करती है, एग्जीक्यूट करती है। अगर हमारे रूलर्स हैं, अगर हमारे रूलर्स दूसरे ग्रुप के डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स के साथ मिलके उनके साथ पावर शेयर करें, तो क्या आपको लगता है हमारी कंट्री में कभी भी माइनॉरिटीज़ को रिजेक्टेड फील होगा? क्या आपको लगता है कि हमारे पे कास्ट सिस्टम इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा? नहीं। अगर आप सारे ही कम्युनिटीज़ को इक्वल पावर दे दें तो क्या होगा, लोग मिल बांट के रहेंगे। लेकिन वहीं अगर लीडर्स दूसरे ग्रुप के डिमांड्स को डिक्रीज़ करने लग जाए, उनको सप्रेस करने लग जाए, तो माइनॉरिटीज़ के बीच में हमेशा डर रहेगा। तो जब माइनॉरिटीज़ के बीच में डर रहेगा तो क्या होगा, हमारी नेशनल यूनिटी भी क्या होगी, हमारी नेशनल यूनिटी पे भी हार्म होगा, क्योंकि लोग क्या करेंगे, लोग इसके अगेंस्ट आवाज़ उठाएंगे, लोग वायलेंस करेंगे, लोग डिसइंटीग्रेट होना चाहेंगे, लोग हमारी कंट्री को छोड़ के अलग उससे होके अपना एक अलग नेशन बनाना चाहेंगे on the basis of these social divisions.
अगर हम बात करें तो जो सो जो सोशल हमारी डाइवर्सिटी हमारी कंट्री में, अगर हम देखें तो हमें इसको कभी भी, हमारे सोशल डाइवर्सिटी को कभी भी एज अ डेंजर नहीं देखना चाहिए। It should not be treated as a source of danger. It depends आप सोशल डाइवर्सिटी को किस तरह से क्या करते हैं, ट्रीट करते हैं। अगर आप सोशल डिविजन्स को कम करने चले, अगर आप उसको अकोमोडेट करें, यानी कि हर एक जो हमारी सोसाइटी में, अगर आप इंडिया की बात करें, इंडिया में इतने सारे सोशल डिविजन्स हैं, इंडिया में कास्ट के बेसिस में डिवीजन है, कल्चर के बेसिस में डिवीजन है, एथनिसिटी के बेसिस में डिवीजन है, लेकिन अगर आप सोचें आप ये सारे सोशल डिविजन्स को इक्वल पॉलिटिकल एक्सप्रेशंस दे दें, ठीक है, इक्वली अगर आप सबको ट्रीट करना शुरू कर दें, तो क्या होगा, उससे हमारी जो कंट्री है, हमारी Democracy जो है वो क्या होगी, हेल्दी हो जाएगी, वो काफ़ी ज़्यादा डीपन हो जाएगी, लोग एक दूसरे के साथ ईजिली अकोमोडेट करना शुरू करेंगे। लेकिन वहीं देखिए कभी-कभी क्या है कि जो मार्जिनलाइज्ड लोग हैं, जो सप्रेस्ड लोग हैं, जो लेफ्ट आउट फील करते हैं, जो लोग अलूफ्ट फील करते हैं, अगर उनके, अगर उनके अगेंस्ट आप डिस्क्रिमिनेशन बढ़ा देंगे तो क्या होगा, वो लोग इसके अगेंस्ट कभी ना कभी तो आगे आएंगे। तो जब वो इन, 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 ये सारी इनइक्वालिटीज़ अगेंस्ट लड़ाई करेंगे तो क्या होगा, it would lead to violence, हमारी सोसाइटी में वायलेंस होगा जो डेफिनेटली हम नहीं चाहेंगे। हावेवर अगर हम आज तक की हिस्ट्री के बारे में बात करें तो history of any country has shown that democracy is a best way to fight recognition and also to accommodate diversity. यही एक रीज़न था जिसकी वजह से हमने भी Democracy को एक्सेप्ट किया, क्योंकि हमारी कंट्री में बहुत सारा डाइवर्सिटी थी on different different grounds and we knew कि हमारी जो डाइवर्सिटी है ये बेस्ट फॉर्म में कब अकोमोडेट हो पाएगी, जब हम अपनी कंट्री को क्या बनाएंगे, डेमोक्रेटिक बनाएंगे। And this is how we are gonna accommodate the diversity. तो ये जो सोशल डाइवर्सिटी है इसको हमेशा हम सोर्स ऑफ डेंजर हमें नहीं देखना चाहिए। इसी के थ्रू कभी-कभी अगर आप सोशल डिविजन्स को सही तरह से यूज़ करें तो इसी तरह से हम कभी ना कभी अपनी कंट्री को और ज़्यादा स्ट्रेंथन कर सकते हैं। तो यहाँ पे चैप्टर ओवर हो गया है। अगर आपको कोई भी टॉपिक से रिलेटेड कुछ भी डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज ही MM Academy app download करिए for the highest content for UPSC preparation and also for other government exam. Thank you everyone and all the very best.